जहाज टूट गया, लेकिन पौलुस का विश्वास स्थिर था। पिछली क्लास में हमने पढ़ा था कि किस तरह जहाज टूटकर बिखरने लगा था, लेकिन पौलुस ने उन्हें ढांढस बताया कि उनमें से एक की भी जान नहीं जाएगी, क्योंकि परमेश्वर के स्वर्गदूत ने उसे ऐसा बताया था रात को। इसलिए वे निश्चिंत रह सकते थे। उन्हें बस जहाज को किसी टापू पर टिकाने की आवश्यकता थी। रोमी सूबेदार यूलियुस ने पिछली बार तो पौलुस पर यकीन नहीं किया था, जब पौलुस ने उन्हें फिनीके ना जाकर शुभ लंगरबारी में ही सर्दियां गुजारने की सलाह दी थी। लेकिन जब तूफान बढ़ गया और जहाज के डूबने की संभावना बढ़ गई, तो उसे पता चल गया कि पौलुस परमेश्वर का दूत था और उसकी सलाह एक भविष्यवाणी थी। इसलिए संभवतः अब वो पौलुस की बात पर विश्वास करने लगा था और उसका सम्मान भी करने लगा था। तो अब आगे सत्ताईसवीं आयत, जब चौदहवीं रात हुई और हम अद्रिया समुद्र में टकराते फिरते थे, तो आधी रात के निकट मल्लाहों ने अटकल से जाना कि हम किसी देश के निकट पहुंच रहे हैं। अटकल मतलब जो अड़ रहा था जहाज चलने में, तो उसकी वजह से उन्होंने जाना कि शायद कोई भूमि आसपास हो सकती है। इस नक्शे में आप देख रहे हैं कि अद्रिया सागर इटली और ग्रीस यानी यूनान के बीच में स्थित है। इस अद्रिया सागर का फैलाव नीचे दक्षिण की ओर आयोनियन सागर तक है। पहले आयोनियन सागर को भी अद्रिया सागर ही कहा जाता था, लेकिन अब इस निचले समुद्र को आयोनियन सागर कहा जाता है। तो इटली में ही रोम है, जैसा आप देख रहे हैं, रोम इटली की राजधानी है। तो अब नीचे दाएं तरफ देखिए, वहां से जहाज आयोनियन सागर में पहुंचकर भटकने लगा। उनको वहां से रोम तक पहुंचना था। अब इस नक्शे में जहाज की पूरी यात्रा की लकीर को देखिए, जो दाएं तरफ नीचे इजराइल से शुरू हुई और रोम तक पहुंचने से पहले आयोनियन सागर, जो पहले अद्रिया सागर कहलाता था, उसमें भटक रहा था। तो अभी भी वे रोम से बहुत दूर थे। अट्ठाईस, और था लेकर उन्होंने बीस पुरसा गहरा पाया और थोड़ा आगे बढ़कर फिर था ली तो पंद्रह पुरसा पाया। तो ये गहराई नापने का एक तरीका था उनका उस समय का। जैसे आजकल के राजमिस्त्रियों के पास साउल होता है दीवार को सीधा रखने के लिए, तो उसके नीचे एक वजन बंधा होता है। तो उसी तरह इनका भी एक तरीका था कि कोई एक लकीर जिस पर वजन बांध देते थे और उसको पानी में डुबाते थे और उस लकीर पर मार्किंग्स होती थी, निशान बने होते थे, जिससे उन्हें ये पता चलता था कि पानी कितना गहरा है। तो उसी से उन्होंने अंदाज़ा लगाया। तो था ली तो पंद्रह पुरसा पाया।
दो सप्ताह तक वे समुद्र में रहे। जहाज़ अपने रास्ते से करीब 500 मील से अधिक भटक गया था और अब अद्रिया सागर में बह गया था, जिसे अब आयोनियन सागर कहा जाता है। जैसे ही चालक दल ने आवाज़ उठाई, उन्हें पता चला कि पानी उथला हो रहा है, मतलब गहराई कम होती जा रही है, 120 फीट से 90 फीट तक, जो ये दर्शाता था कि भूमि निकट थी। तो कैलकुलेशन जो आती है कि 20 पुरसा फिर 15 पुरसा, तो वो ये आती है तकरीबन 120 फीट से 90 फीट तक पहुंच गई। तो उन्हें समझ आ गया कि भूमि बहुत निकट है। लहरों की गर्जना से ऐसा लग रहा था कि जहाज़ चट्टानों की ओर जा रहा है। तो ये उनके तरीके थे उनके अनुभव के आधार पर जांचने के कि जहाज़ किस दिशा में जा रहा है, नीचे क्या है। उनतीस, तब पथरीली जगहों पर पड़ने के डर से उन्होंने जहाज़ की पिछाड़ी चार लंगर डाले, मतलब पिछले वाले हिस्से में, और भोर होने के लिए प्रार्थना करने लगे, क्योंकि रात को कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। आधी रात के तूफान के बीच यात्रियों और चालक दल ने
अगर आप ये संदेश पूरा देखना चाहते हैं तो आप इसे हमारे website hindibiblestudy.com पर देख सकते हैं। ये वीडियो हमारे फरवरी के वीडियोस में अपलोड किया हुआ है, तो जिनके पैकेज में भी फरवरी का महीना शामिल है उनको ये वीडियो उनके माय अकाउंट में फरवरी के वीडियोस में मिल जाएगा। अगर आप हमारे वीडियो फोन पर देख रहे हैं तो अच्छी स्पीड के लिए कृपया गूगल क्रोम या मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर इस्तेमाल करें। तो इनको डाउनलोड करने के लिए आप प्ले स्टोर में जाएं और ऊपर गूगल क्रोम टाइप करें, फिर आप गूगल क्रोम ब्राउजर पर क्लिक करें और उसे इंस्टॉल करें। ये एकदम फ्री है। इसी तरह आप मोजिला फायरफॉक्स टाइप करें, फिर आप मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर पर क्लिक करें और उसे इंस्टॉल करें। ये भी एकदम फ्री है। इसके बाद आप गूगल क्रोम ब्राउजर को क्लिक करके उसे खोलें और उसमें hindibiblestudy.com टाइप करें, मतलब पूरा hindibiblestudy.com एक साथ बिना किसी गैप के। तब हमारा वेबसाइट गूगल क्रोम में खुल जाएगा और आपके वीडियोस अच्छे से चलेंगे। इसी तरह आप मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर भी क्लिक कर सकते हैं और उसमें भी बिना गैप के hindibiblestudy.com टाइप कर सकते हैं। उसमें भी हमारे वीडियोस बिल्कुल आराम से चलेंगे। इसके अलावा अगर आप चाहें तो बेहतर स्पीड के लिए आप वीडियो के नीचे बने प्ले बार पर सेटिंग्स का चिन्ह दबाकर 240p, 240p सेलेक्ट कर सकते हैं, जिससे आपका बहुत ही कम डेटा खर्च होगा। 240 सेलेक्ट करने के बाद आप वीडियो के बाहर कहीं भी क्लिक कर दीजिए, फिर वीडियो को पीछे ले जाकर शुरू से देखिए।